दोस्तो एक बार फिर से हम आपके लेकर आए हैं सोनी टीवी के सीरियल इश्क पर जोर नहीं के एक बेद फेमस क्रेक्टर की लाइफस्टाल बाइगरफिय वीडियो जैसा कि आपने थमलेल में देखा होगा हम बात कर रहे हैं आपा परमार की जो इश्क पर जोर नहीं सीरियल में दादी का किरदार निभाती है कैसे लिए हैं दोस्तो आपा परमार की लाइफस्टाल इनकी रिलाइफ इनकी हाइट वेट फैमिली बाइगरफिय सारी डीटेल इस वीडियो में हम आपको आगे बताने की कोशिश करेंगी सो वीडियो को एंड तक जरूर देखना दोस्तो वीडियो की शुरूरात में हम आपको पता दे की आपा परमार को सबसे पहले पॉपलर्टी मिलती स्टार प्लस के सीरिल से जी हाँ दोस्तो इन्होंने स्टार प्लस के सीरिल इस प्यार को क्या नाम दो में बुवा जी का किरदार निभाया था उसी सीरिल के कारण दोस्तों आज सबसे ज़्यादा लोग इने जानते हैं और इनके रियल नेम से ज़्यादा इनको लोग बुवा जी कह करी पुकारते हैं इसके लावा लोग इने हाई रे नंद किशोर नाम से भी पुकारते हैं क्योंकि उस सीरिल में इनका ये तक्या कलाम डायलोग था ये बार-बार अपने सिर पर हाथ रखके यही बोलती थी हाई रेनन की जोर चलिए अब इस वीडियो को शुरुआत करते हैं और सबसे पहले बात करते हैं इनके रियल नेम से इनका रियल नेम दोस्तो आबा परमार और प्रोफेशन से ये एक्टरस हैं अगर बात करें के बर्थ डिटेल के बारे में तो इनका जन्म हुआ था 11 जुलाई 1963 को ग्वालियर इंडिया में और साल तो चारी किस के इसाब से दोस्तो ये 57 एर्स की हो चुकी है नेशनल्टी दोस्तो आबा परमार की इंडियान है और रिलिजन से ये एक हिंदू है आबा परमार ने दोस्तो साल 1989 में बोलिवुड में डेब्यू किया इनकी डेब्यू फिल्म थी मैं आजाद हूँ इन्होंने अमिता बच्चन जी के साथ इस मूवी में काम किया था इसके लावा अगर बात क्रेन के टीवी डेब्यू की तो इन्होंने साल 2005 में टीवी में डेब्यू किया सबसे बड़ा रुपईया सीरियल से लेकिन दोस्तों जैसा कि हमने आपको वीडियो की शुरुआत में ही बताया इनको पूपलर्टी मिली साल 2011 में स्टार पलस के सीरियल इस प्यार को क्या नाम दूसे इसमें इन्होंने बुवा जी का किरदार निभाया था चलिए दोस्तों आपको मिलवा देते हैं आपा परमार की फैमिली से इनकी फैमिली की फोटो और डिटेल दोस्तों आप स्क्रीन पर देख सकते हैं वैसे तो दोस्तों आपा परमार को बच्पन से ही एक्टिंग का शोक था ये अपनी स्कूल्स में भी काफी प्लेज और ड्रामा में पार्टिस्पेट किया करती थी जिसके बाद इन्होंने 1980s में थेटर जोइन किया और फिर 1985 में ये मुंबई आ गी और इन्होंने सबसे पहले काम किया अमिता बच्चन जी के साथ और हिंदी के अलावा ये काफी सारी और लेंग्वेज में भी काम कर चुकी है जैसे बोजबुरी और राजस्थानी और अब बात करते हैं दोस्तों फिलाल की साल 2020 में दोस्तों ये काम कर रहे हैं सोनी टिवी के साथ उनके सीरिल इश्क पर जोड नहीं में और इस सीरिल में ये दादी जी का किरदार निभा रही है और इनका ये दादी जी का करेक्टर एकदम वेंग्यात्मक है चले दोस्तों आप वीडियो को एंड करते हैं अगर आपको मारी वीडियो अच्छे लगियो तो इसे लाइक जरूर करे साथ ही आप अपने सिजेशन हमें कमेंट बोक्स में दे सकते हैं